एक दो तीन चार पाँच, पांच लेयर्स इसमें दिखाई हुई है। पांच लेयर्स में से सबसे टॉप की लेयर है वो है बी सी। ये सब शॉर्ट फॉर्म्स आपको मैंने पहले बताए भैया, तो आप जरा एक एक करके बताइए मुझे। What is B C?
Bituminous concrete.
Yes. What is D B M? Chat box.
Then
Dense bituminous concrete.
Dense bituminous macadam.
Macadam.
फिर W M M,
wet mixed macadam.
yes, wet mixed macadam. G S B is granular
Granular sub base.
Granular.
sub base. तो देखिए अब यहाँ पे इन्होंने थिकनेसेस नहीं दी है, वो अपने को और कहीं जगह पे मिलेगी। सो so, सबसे ऊपर बिटुमिनस कंक्रीट, उसके नीचे डेंस बिटुमिनस मैकेडम, उसके नीचे दो लेयर्स डब्ल्यू एम एम की, उसके बाद दो लेयर्स जी एस बी की, और उसके नीचे है sub grade. So usually this will be consolidated muram, this is consolidated muram. एक मिनट, इसको यहाँ पे एक टिप्पणी ऐड कर देता हूँ मैं, कंसोलिडेटेड मुरम, या दूसरे वर्ड में इसको लिखेंगे कॉम्पैक्टेड मुरम। दोनों वर्ड्स आप यूज कर सकते हैं। Roller compacted muram in layers. और लेयर्स यूजुअली जो है it is two hundred M M to two fifty M M की थिकनेस में हमको रोल करना है। एक ही मिनट। श्री स्वामी समर्थ महाराज की जय।
सर बेंचिंग क्या है?
क्या पहलवान?
बेंचिंग सर, एंड में बेंचिंग है, वो क्या है?
बेंचिंग का मतलब,
हाँ सर।
बेंचिंग मतलब, एक मिनट, आपको दिख रही है क्या ड्राइंग अभी? कोई गड़बड़ है क्या इसमें?
नहीं नहीं, दिख रहा है सर।
दिख रहा है ना? एक मिनट, सॉरी, इस पोर्शन के बारे में आप कह रहे हो ना, ये बेंचिंग कह रहे हो ना पाँच सौ एम एम के। सो ये एक स्टेबल किया हुआ प्लेटो है, इतना आप अभी ध्यान में रखिए। या यहाँ से लेके यहाँ तक का जो स्लोप है उसको स्टेबलाइज किया हुआ है। स्टेबलाइज करने के अलग अलग तरीके हैं, कई बार पिचिंग द्वारा भी उसको स्टेबलाइज करते हैं, कई बार उसमें मेश लगाते हैं और उसको ग्राउटिंग करते हैं। वो उस उस सिचुएशन पे डिपेंड करेगा। सो बेंचिंग के स्पेसिफिकेशंस अपने को पढ़ने पड़ेंगे कि उनको एग्जैक्टली क्या चाहिए। कभी कभी यहाँ पे पेवर ब्लॉक भी लगा सकते हैं और कभी कभी लॉन लगा के भी उसको स्टेबलाइज कर सकते हैं। आया ध्यान में?
Yes sir.
चलिए वापस आते हैं लेयर्स के ऊपर। लेयर्स हमने देख ली, पांच लेयर्स इसमें हो गई। देखो अब अब rural cross section in cutting पहले से उन्होंने बोल दिया अपना, तो अपने को भी मालूम पड़ा था। अब देखिए इसमें थोड़ा सा कलाकारी है।
अब देखिए ये एग्जिस्टिंग ग्राउंड लेवल है, ये दूसरी जगह का सेक्शन है। यहाँ पे केम्बर ढाई परसेंट है और साइड में अगर आप देखेंगे ये रिटेनिंग वॉल है। रिटेनिंग वॉल की थिकनेस है टू फिफ्टी। ये भी अगर आप स्केल करेंगे तो ये टू फिफ्टी की है, नीचे हंड्रेड की पीसीसी है। और अब अगर आप इसको गौर करेंगे तो ये देखिए, ये एग्जिस्टिंग रोड टॉप है या ब्लैक टॉप है, जिसके ऊपर हमने ये नया रोड बनाया हुआ है। तो उसके डायमेंशंस आप देखिए, इससे कैरेज वे सात हज़ार का है। देखिए, for details refer detail D और ये ग्राउंड लेवल। तो इसको देखो, अब अपन लेयर्स को देखेंगे, सेम लेयर्स यहाँ भी दिखेगी आपको, B C, D B M, W M M, G S B और सब ग्रेड। चलिए ये हो गया दो सेक्शन देखे अपन ने। अब आए अपन आरसीसी डिटेल्स पे। तो अभी जैसे अपन ने देखी थी एक वॉल, इसकी विड्थ कितनी थी ऊपर, R C C wall width two hundred fifty mm. अब इसको देख के देखिए, details of retaining wall showing reinforcement details. आता इथे बघून आपल्याला काय काय गोष्टी लक्षात येतात ते सगळ्यात पहिले खाली लिहिली एक ग्रेड एम ट्वेंटी फाईव्ह. कशाची ग्रेड सांगितली ही?
Concrete.
Yes, concrete grade is M twenty five. अब जरा मैं पूछूंगा आप लोगों से, what is the meaning of M twenty five?
So our compressive strength is uh, twenty-five megapascals.
बराबर बोला, लेकिन कितने दिनों की compressive strength?
Twenty five days sir. Twenty eight.
Twenty
Twenty eight.
Twenty eight.
कितने दिनों के बाद? सो या
Twenty eight.
Twenty.
Yes, सो याद रखिए, this is twenty eight days compressive strength tested on Specimen cubes of size, size बताएंगे जरा, क्यूब का साइज क्या होता है?
पंद्रह
कंक्रीट टेस्टिंग के लिए जो क्यूब्स हम लोग कास्ट करेंगे साइट पे, उसका साइज क्या होगा?
पंद्रह सेंटीमीटर बाय पंद्रह सेंटीमीटर।
नहीं, मुझे चैट बॉक्स पे जरा लिखिए। ठीक है, एक सौ पचास बाय एक सौ पचास लिखा है। एक बार और एक सौ पचास लिख देना था क्योंकि क्यूब है ना।
हम्म।
So I would normally write one fifty m all M M. बिल्कुल सही बोला आपने। और इसको किस पे हम लोग टेस्ट करेंगे? इसको कौन से मशीन पे टेस्ट किया जाएगा? Tensile testing machine? Which machine will be used for testing the cubes?
Impact test sir. Impact test.
हाँ,
Impact. No sir.
नहीं नहीं, not impact. Impact का कोई संबंध नहीं है। It will be very slow process. उसका नाम याद रखिए, this is called U T M. U T M. What is U T M? U T M आपने, अगर आप कॉलेज में लेबोरेटरी में गए होंगे तो आपको ध्यान में आएगी ना, what is U T L, U T M. U T M याद रखिए, या फिर कॉम्प्रेशन टेस्टिंग मशीन ऐसा याद रखिए। Tested on, yes, testing on U T M. और अगर साइट पे लैब है आपके पास तो फिर यू टी एम शायद आप नहीं करेंगे, आप कॉम्प्रेसिव टेस्टिंग मशीन आप साइट पे इंस्टॉल करेंगे और उसके ऊपर टेस्टिंग हो जाएगा। अट्ठाईसवें दिन आपको करना है। अट्ठाईस दिन तक उस क्यूब्स का प्रॉपर क्यूरिंग होना चाहिए, क्योंकि मैं एक ऑडिट के दौरान निफाड़ के पास में एक रोड वर्क चल रहा था, तो मैं मुझे ऑडिट के लिए बुलाया था, तो उनकी लैब में गया मैं, तो मैंने पूछा आप क्यूब्स कहाँ पे रखते हैं?
तो बाहर लेके गए मुझे, और वहाँ पे क्यूरिंग पॉन्ड होना चाहिए। तो पॉन्ड, क्यूरिंग पॉन्ड के लिए एक टैंक तो बनाया हुआ था, आरसीसी टैंक, लेकिन आरसीसी टैंक में क्यूब भी थे <laughs> लेकिन क्या नहीं था वहाँ पे, पानी नहीं था उसमें, वो सब क्यूब ऐसे ही धूप में पड़े हुए थे। तो ऐसे अगर आप ऐसे खुले डाल के रखेंगे विदाउट क्यूरिंग तो उसकी स्ट्रेंथ डेवलप ही नहीं होगी, क्यूब फेल हो जाएंगे। तो वो एक जगह पे मैंने देखा था, इसलिए आपको बोल रहा हूँ। So curing is a must. तो यहाँ पे लिख के रखता हूँ, properly cured in the curing pond. कई जगह पे क्यूरिंग टैंक नहीं बनाते लोग तो ड्रम में डाल देते हैं, ठीक है वो चल जाएगा, बट क्यूरिंग होना बहुत ज़रूरी है। तो मैं आपको इम्पोर्टेंस जस्ट बताना उचित समझा। तो हम लोग ड्राइंग का अध्ययन कर रहे हैं। ड्राइंग, अब देखिए एक्चुअल ड्राइंग में जितनी चीज़ें हैं उससे ज़्यादा चीज़ें आपको आपके एक्सपीरियंस से और नॉलेज से उसके ऊपर इम्पोज करनी है, तभी असली मज़ा आएगा। खाली ड्राइंग में आपको क्या दिखा, details of retaining wall showing reinforcement details, इतना ही दिखा। नीचे लिखा था ग्रेड एम ट्वेंटी फाइव, तो आपको ये मालूम होना चाहिए ग्रेड एम ट्वेंटी फाइव मतलब क्या है। अब आते हैं उसके ऊपर, डेढ़ सौ थिक पीसीसी डालना है, उसकी भी ग्रेड दी हुई है, एम फिफ्टीन की आपको पीसीसी डालनी है। कोई बताएगा क्या एम ट्वेंटी एम फिफ्टीन की नॉमिनल मिक्स क्या होगी? Anybody? What is the nominal mix for M fifteen? Yes, हाँ होशियार है बरा संदेश, यस बिल्कुल अभी सही लिखा आपने। One two four, one two four का मीनिंग भी आपको मालूम है, एक सैंड, दो सीमेंट, चार एग्रीगेट, है ना संदेश?
Yes sir.
Suvarna,
Yes sir.
Saurabh ji सही बोला क्या मैंने?
Yes sir.
एक सैंड, एक सैंड, दो सीमेंट, चार एग्रीगेट।
No proportion of
सही बोला क्या मैं?
एक सीमेंट,
Bag.
दो सैंड और aggregator.
Yes yes, correct, perfect, बिल्कुल सही बोला आपने। एक दो चार जब हम कहते हैं तो पहली फिगर दिखाती है सीमेंट, दूसरी फिगर दिखाती है सैंड, तीसरी फिगर दिखाती है एग्रीगेट। और इनका प्रोपोर्शन जब हम नॉमिनल मिक्स में कहते हैं तो हमेशा वॉल्यूमेट्रिक होता है, ये भी आपको मालूम है। This is always volumetric when we say in nominal mix. Proportion जो है वो वॉल्यूमेट्रिक मिक्सिंग है, लेकिन डिजाइन मिक्सिंग जब करते हैं तो we do by weighment weighment Okay, so P C C डेढ़ सौ एम एम की डालनी है। अब आते हैं रिइंफोर्समेंट की तरफ। तो एक सिंबल आपको यहाँ पे दिखेगा, थोड़ा और बढ़ा रहा हूँ मैं। अब ये जो दिख रहा है इसका इंटरप्रिटेशन कीजिए मेरे लिए। What is this written?
Ten mm diameter, ten mm diameter at two hundred center to center.
ये कुछ तो भी चिन्ह है। शाबाश, बहुत बढ़िया। अब जब आपने बोला टेन एम एम डायमीटर, तो एक चीज उसमें आपको ऐड और करना चाहिए। क्या ऐड करेंगे? देखिए वो सिंबल ही कह रहा है आपको। ये सिंबल अगर आप देखेंगे, यहाँ पे दो प्रकार के सिंबल्स आ सकते हैं। एक सिंबल ओ के अंदर एक सिंपल लाइन, एक मिनट मैं देखता हूँ यहाँ पे अगर लिख सकता हूँ। यार लिखने की सुविधा नहीं हो रही यार मुझे टूल में, sorry I am not able to write on this. आप इसको गौर कीजिए। एक ज्याला आपण फाय म्हणतो, ग्रीक अक्षर फाय म्हणजे एक ओ, ओ मधून येणारी लाईन, अगर वो सिंबल होता तो ये होगा माइल्ड स्टील, माइल्ड स्टील के बार्स। लेकिन अभी आप देखिए एक ओ लिखा है, उसके अंदर एक टी है, O के अंदर टी, इसका मतलब, और उसको एक लगी है मूछ, एक तरफ मूछ लगी है। तो ओरिजिनली याद रखिए कि अपने भारत में टॉर स्टील सबसे पहले नाइनटीन नाइंटी एट में इंट्रोड्यूस हुआ और Tor Steel Institute of India ने इसको पॉपुलराइज किया। तो पहले टॉर स्टील आया, बाद में रिब्ड स्टील आया, रिब्ड बार्स, और दोनों की जो मेन कैटेगरी है that is called H Y S D. H Y S D का फुल फॉर्म जो कोई सज्जन बताएगा उसको मेरी तरफ से एक स्पेशल चाय मिलेगी। H Y S D bars,
High high yield strength distribution.
यहाँ तक सही बोला आपने। High yield
Yield strength.
बिल्कुल सही है।
Mm,
Deform.
और डी,
Deform.
Yes, बहुत बढ़िया। तो जिस किसी सज्जन पुरुष ने बोला वो एक कड़क चाय मेरी तरफ से एक डायरी में नोट डाउन कर लो, और कभी मिलोगे तो मुझसे चाय वसूल कर लेना आप। Yes, H Y S D bars, बिल्कुल सही बोला आपने। और इसमें ग्रेड्स आती है मित्रों, F E five hundred, F E six hundred,
Four one
ये grades है।
four one five.
F E sorry
F E four oh one five
four,
one five.
yes, बिल्कुल सही है। तो ये ग्रेड्स आपको देखते हैं अभी ड्राइंग में मेंशन की है कि नहीं की है, बट अदरवाइज बाय डिफॉल्ट आप एफ ई फाइव हंड्रेड को ले सकते हैं। देखते हैं अपन नीचे नोट्स में जाके, बट you can assume. अब देखिए, बिल्कुल सही बोला था आपने। सो टेन एम एम के रिब्ड बार्स या H Y S D bars, ये एट the rate का सिंबल है which shows the distribution of bars या स्पेसिंग ऑफ बार्स, वो इन्होंने दिया हुआ है two hundred centre to centre, centre.